नमस्कार, न्यूज़क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम एक आ, अलग ढंग से कुछ बात कर रहे हैं। इस बार हम बात कर रहे हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। पर प्रबीर पुरकायस्थ इमरजेंसी के दौरान जेल में थे। इमरजेंसी को लेकर ढेर सारी बातें कही जा रही हैं, उन लोगों द्वारा खासकर कही जा रही हैं जो ये मानते हैं कि इमरजेंसी की लड़ाई सिर्फ उन्होंने लड़ी या कि वो एक ऐसी लड़ाई से बाहर आए जिसके बाद उन्होंने जनतंत्र का जो परचम है वो पूरे देश में लहरा दिया और आज तक लहराते आ रहे हैं। तो हम बात करेंगे कि इमरजेंसी में क्या हालात थे, क्या राजनीति इमरजेंसी की थी, इमरजेंसी के बाद जो लोग सत्ता में आए वो कैसे लोकतंत्र के मूल्यों का कितना उन्होंने संरक्षण किया या नहीं किया। आ, बहुत सारे विवाद प्रवीर आए हैं इमरजेंसी को लेकर, खासकर इस साल। इसके पहले भी इमरजेंसी डे मनाया जाता था अपने देश में, तमाम लोकतंत्रवादी जो शक्तियां हैं वो अलग-अलग ढंग से मनाती रही हैं। लेकिन बड़ी दिलचस्प बात है कि इस बार जो सत्तारूढ़ दल है और सत्तारूढ़ जो नेता हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी से लेकर के और हमारे आ, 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 जो स्वास्थ्य लाभ कर रहे हैं वित्त मंत्री जी पहले थे अरुण जेटली जी, सबने इस पर काफ़ी कुछ बोला है। आ, हम आपसे जो समझना चाहते हैं, क्योंकि आप स्वयं इमरजेंसी में जेल में थे, आप student federation of India CPIM से जुड़े स्टूडेंट विंग के नेता थे और बहुत सारी बातें ये भी कही जाती हैं कि ख़ासकर कुछ दिन पहले जो जेटली जी ने कहा कि भाई इस देश के लेफ्ट ने तो इमरजेंसी का समर्थन किया था। हम यहीं से शुरुआत करते हैं कि जेटली जी विचारक हैं अपनी पार्टी के, बुद्धिजीवी हैं और वो पूरे लेफ्ट को कह रहे हैं कि उन्होंने समर्थन किया था इमरजेंसी का। आप स्वयं जेल में थे, कृपया आप बताएं आपकी क्या स्थिति।
देखिए, ये तो साफ है कि लेफ्ट के एक बहुत बड़ा सेक्शन एमरजेंसी का विरोध किया था, इसके ख़िलाफ़ रेजिस्टेंस पैदा किया था, ख़ास तौर से जेएनयू पे। वो आज भी रेजिस्टेंस का एक स्वरूप है और उस वक्त भी एमरजेंसी में रेजिस्टेंस का एक स्वरूप था। पहला यूनिवर्सिटी जो एमरजेंसी में स्ट्राइक में गया था वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी था, जिसका दूसरा दिन मैं गिरफ्तार हुआ था। मैं, त्रिपाठी और इंद्रानी, तीन लोग हम खड़े थे स्कूल ऑफ लैंग्वेज के सामने।
या
मेनका गांधी जो इस वक्त मंत्री हैं, इन्हीं लोगों के साथ, इन्हीं के पार्टी के साथ, वो क्लास जाना चाहते थे।
इन्हीं की पार्टी की सरकार में।
हमने रोका, कहा कि आज हम स्ट्राइक है हमारी, तो आप अंदर ना जाइए। इसके बाद तुरंत वहाँ पर भिंडर आया, एक पी एस भिंडर जो डीआईजी रेंज था उस वक्त, तो वो आया प्लेन क्लोथ्स कुछ लोगों को लेके, खुद भी बेवर्दी के था, और मुझे वहाँ से पब्लिक डे लाइट में किडनैप करके ले गया और एक साल में इमरजेंसी में जेल के अंदर था।
पी एस भिंडर, या या
मैं ये भी कहना चाहूँगा, जेटली भी मेरे, अब मैं और जेटली एक ही वार्ड में थे उस वक्त। मैं ये कहना चाहूँगा दो अलग चीज़ों पे हमें इसमें दे, हमको देखनी चाहिए। एक तो है कि हम एमरजेंसी में लोगों को विक्टिम जो थे, जो अंदर, जैसे मैं गिरफ्तार होकर अंदर गया, हम क्या रेजिस्टेंस अंदर से कर रहे थे या रेजिस्टेंस आम जनता संगठन बाहर से कर रहे थे? और मैं समझता हूँ विक्टिमहुड का प्रचार करके रेजिस्टेंस का की बात नहीं कहनी चाहिए, रेजिस्टेंस देखनी चाहिए किस तरह से हुआ। हम जो अंदर थे, एक चीज़ सोचिए, हम जो अंदर थे हमारा तो काम ख़त्म ही हो गया था, और क्या करते अंदर। तो मैं कहता भी हूँ कि we were in the most free speech area in the country because we were in jail. तो हमारी आज़ादी बोलने की और नहीं छीनी जा सकती थी। पर जो बाहर थे हर दिन रोज़मर्रे वो संघर्ष कर रहे थे, एमरजेंसी के खिलाफ लिख रहे थे, अपने कॉलम्स में कहीं ना कहीं इन चीज़ों को ला रहे थे, हर तरह से संघर्ष कर रहे थे, उसको देखनी चाहिए। और लेफ्ट इसमें दूसरे ताकतों के साथ संघर्ष में था, इसको कोई इनकार नहीं कर सकता। ज़रूर है कि सीपीआई उसमें गलतियां की थी और बाद में उसने स्वीकार भी किया था कि हमारी एमरजेंसी को डिटो करना सही नहीं था। एमरजेंसी की जो खलनायक कह सकते हैं, थे villains of the emergency, who are they? Sanjay Gandhi, Maneka Gandhi उनकी वाइफ इस वक्त जो है मंत्री रही है और पिछले जितने एनडीए सरकार बनी है उस पर मंत्री रहे हैं। Jagmohan, another one who was Turkman Gate कांड में सब उसको जानते हैं, उसका क्या रोल रहा। He was the one who was the key architect of the जो लार्ज स्केल डिमोलिशंस हुए थे दिल्ली में। He was he was with the BJP. So this whole picture जो ये कहना चाहते हैं, कुछ हीरोज थे और कुछ विलन्स थे, ये छवि काफ़ी बदल जाती है अगर उसके बाद की चीज़ें देखें तो। I think we should look at.
तब emergency की जो डायनेस्टी अगर कोई कही जाए तो उसमें तो आधे से अधिक इनके साथ अभी हैं।
ये भी सही है कि डायनेस्टी की अगर बात होती है तो डायनेस्टी से तो इनकी भी बड़ी संबंध है कि मेनका गांधी सोनिया गांधी के खिलाफ लाना चाहते थे, अभी भी वरुण गांधी वो राहुल गांधी के खिलाफ वो लाना चाहते हैं।
या उनके साथ
तो डायनेस्टी की अगर बात हो, इसमें तो नहीं लगता डायनेस्टी से उनकी कोई ख़ास प्रॉब्लम है। जेटली साहब ने और एक चीज़ कही है, उन्होंने हिटलर की भी बात कही है।
यस
हिटलर की जो कह कह सकते हैं कि प्रेरणा हिटलर से, मुसोलिनी से, उसके आधार पे तो बीजे आरएसएस बनी है। It's well known कि मुंजे साहब गए वहाँ पर, उनको अध्ययन किया और ये भी बातचीत करे कि उसी तरह हमें फैशिस्ट फॉर्मेशन फैशिस्ट शब्द उनको अच्छा लगता था। उस ज़माने में फैशिस्ट गाली नहीं थी, क्योंकि नेशनल जो इटली में फैशिस्ट पार्टी थी, उसके नाम पर बहुत जगहों पर उस तरह के पार्टियाँ बनी थी। आरएसएस भी उसमें एक है जो पहले से शुरू किया कि हमें मिलिटराइज करना चाहिए अपने आप को। अब लाठी और शॉर्ट्स पे क्यों हिंदुत्व की वो मिलिटराइजेशन होता है? क्यों धोती और तीर कमान से नहीं होता, ये अलग बात है, <laughs> ठीक है ना? पर ये जो मिलिटराइजेशन है तो उनकी फैशिस्ट और नाज़ी जर्मनी उनके लिए ये था प्रेरणा का उत्स था उत्स था। तो ये आज के बाद में हिटलर को गाली देने वाले अगर जेटली साहब है क्या हिटलर के रास्ते पे चल रहा है तो उनको गोलवालकर साहब को भी, की भी जिक्र करनी चाहिए जिन्होंने कहा था Germany has shown the highest race pride by essentially क्या किया था?
या।
It had not only put Jews in prison but it had exterminated a large number.
Prabir, आप बहुत दिलचस्प बात बता कह रहे हैं अभी जो आपने कहा कि पूरे अगर भारत की प्राचीन जो संस्कृति, जो धार्मिकता है, जो हमारा इतिहास है, उसमें आ, इस तरह की जो मिलिट्राइज्ड जो एक ड्रेस या इस तरह का जो एक ढांचा व्यक्तित्व का है, वैसा कहीं नहीं दिखता। ऋषियों मुनियों कहीं में जिनकी ये बात करते हैं, आ, कोई इस तरह का नहीं दिखता जो लाठी और हाफ पैंट और इस तरह के पहन के आए। लेकिन बहरहाल अब तो फुल पैंट में आ गए हैं। लेकिन हम एक दूसरी बात एमरजेंसी के बारे में आपसे आ, समझना चाहेंगे कि एमरजेंसी के बारे में बहुत सारे लोग जो है आ, उसका गौरवगान करते हैं और कहते हैं कि हमने लड़ाई लड़ी और हमको स्वाधीनता सेनानी का हमें सम्मान मिलना चाहिए, और मिल भी रहा है कई प्रदेशों में, उन्होंने पैसे दे रखे हैं बहुत सारे प्रदेशों में। आज़ादी की दूसरी लड़ाई भी कही जाती है। लेकिन अगर इतिहास देखा जाए, ठीक है कि ये समकालीन हिस्ट्री है, कंटेम्प्रेरी हिस्ट्री है, लेकिन हम लोग भी इंडस्ट्री में आ गए थे और हम लोगों ने देखा कि जो लोग लड़ रहे थे वो उसमें काफ़ी बड़ा हिस्सा ऐसे लोगों का था जो अंडरग्राउंड होकर या छिप कर या गोपनीय ढंग से काम कर रहे थे। हॉस्टल्स में बहुत सारे लोग पर्चे लेकर के और जहाँ टॉयलेट है, जहाँ बाथरूम्स हैं, वहाँ पे उनको रख देते थे ताकि सुबह लोग जग कर जब जाएंगे तो उन पर्चों को पढ़ेंगे कि देश में क्या हो रहा है। लेकिन ये जो आज ये बार बार दोहरा रहे हैं कि बहुत बड़ी फ्रीडम की लड़ाई थी, दूसरी आज़ादी की लड़ाई थी, सारे नेता 25-26 जून को गिरफ्तार हो गए थे, कुछ एक नहीं जो हुए थे वो बाद में हुए। कुछ जो दूसरी पार्टियों के नेता थे, जो लेफ्ट के या वर्कर्स या ट्रेड यूनियंस थे, वो लगातार संघर्ष कर रहे थे, उसमें कई लोग मारे गए। आई मीन हमको याद है कि स्टूडेंट एक्टिविस्ट कालीकट में रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज के पी राजन, उन्हें किडनैप करके उनको मार डाला गया। बिहार में कुछ लोग मारे गए। बहुत सारे सीपीआईएमएल के एक्टिविस्ट जो थे या मार्क्सिस्ट कोऑर्डिनेशन से जुड़े लोग थे, उनके साथ बहुत सारी हिंसा हुई। तो ये जो ये बार बार एक विक्टिमहुड या एक तरह का ये कि हम हमने सब कुछ किया। अरे भाई आप तो सारे लोग जेल में चले गए थे, लड़ तो आम आदमी रहा था या ट्रेड यूनियन के लोग, वर्कर्स लड़ रहे थे, स्टूडेंट्स लड़ रहे थे। तो इसको आप कैसे देखते हैं, क्योंकि स्वयं आप जेल में थे और उसके पहले आप लोगों ने यूनिवर्सिटी में लड़ाइयाँ लड़ी थीं, कैसे आप इस पूरे सिनेरियो को देखते हैं जब ये बार बार क्लेम करते हैं कि आज़ादी की कोई दूसरी लड़ाई थी जिसमें उन्होंने फतह किया किला?
इसमें दो बात कहनी है। तो पहली बात तो यह है कि आरएसएस का जो कोर है, जिसकी लीडरशिप देवरस साहब कर रहे थे, उन्होंने ये मान चुके थे कि किसी भी तरह जेल से निकला जाए। उनकी पुरानी इतिहास भी है, गांधी की हत्या के बाद, असैसिनेशन के बाद उन्होंने फिर बहुत सारी चिट्ठियाँ लिखी थी। सावरकर साहब ने भी यही चिट्ठी लिखी थी अंग्रेज़ों को कि मैं और कुछ नहीं करूँगा, मुझे छोड़ दिया जाए। तो उनकी तो परंपरा रही है हथियार घेर के आत्मसमर्पण करके किसी तरह बाहर निकले। तो देवराज साहब की दो चिट्ठी अब तो पब्लिक है कि इन्होंने Indira gandhi की लिखी थी चिट्ठी जो लिखा गया कि हम निकल, हम आप जो कह रहे हैं बहुत अच्छे, अच्छी चीज़ कर रहे हैं, आपके भाषण हमने सुना, बहुत अच्छा लगा। इसका मूल चीज़ यही था कि हमको छोड़ दिया जाए, हमको क्यों जेल में बंद रखा गया है, हम आपको समर्थन करेंगे, आप आप हमें छोड़ दीजिए। मैं इसमें पर्सनल थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा कि मेरा वाइवा इलाहाबाद इंजीनियरिंग कॉलेज का इलाहाबाद में होना था। तो Delhi high court justice Rangarajan थे, उनकी ऑर्डर से मुझे इलाहाबाद ले गया था। अलग बात है कि मुझे हथकड़ी में आठ दस पुलिस बंदूक लेके ले गए तो काफ़ी दर्शनीय चीज़ था, पर उसको छोड़ के तो हम वहाँ पर जब गए नैनी जेल में तो मुझे यहाँ हमारे वार्ड में नानाजी देशमुख भी थे, उन्होंने कहा था मुरली जी से बात कर लेना, उनका क्या विचार है। तो काफ़ी लंबी बातचीत मेरी हुई इस मुरली मनोहर जोशी से। तो उनका ये कहना था, सारांश जो था कि बुद्धिमानी का काम तो यही है, किसी भी तरह यहाँ से निकला जाए। तो मैं वार्ड पे जब वापस आई, बाहर बड़ी ग्राउंड है नैनी जेल की, उसमें हम टहलते हुए बात कर रहे थे, काफ़ी ठंड की दिन भी थे, पर हम करीब एक घंटा उसमें सर्कल कर रहे थे उसी ग्राउंड के अंदर, इस बातचीत मुरली जी मुझे कर रहे थे और उनका यही कहना था। तो मैं जब अंदर आया तो दूसरे आरएसएस के लोग भी थे, उन्होंने कहा कि देखिए मुरली जी की व्यक्ति व्यक्तिगत विचार है, हमारी नहीं है। तो दो खेमा वहाँ उस वक्त था। तो मैं जब वापस आया, मैंने नानाजी देशमुख को कहा कि मुरली जी ने ये कहा है। तो नानाजी देशमुख एक लंबी सांस छोड़ते हुए कहे कि वो औरत माने तब ना। तो ये तब मुझे समझ में नहीं आया था कहो क्या कह रहे हैं नाना जी।
क्या ये कह रहे हैं,
अब साफ है कि देवरस की जो दो चिट्ठी थी उसके बारे में उन, उनको मालूम था और इसीलिए वो कह रहे ठीक है हमने कोशिश तो हम हमने किया है, पर मिसेस गांधी मान नहीं रही है किसी भी तरह कि हम निकल जाएंगे, ये वो मान नहीं रही है।
मालूम था।
एंड मिसेस गांधी जब डिसीशन लिया एमरजेंसी को लिफ्ट करने का, तब इसको देख के नहीं लिया कि बहुत बड़ा कोई रेजिस्टेंस ग्राउंड में उस वक्त हकीकत में पॉलिटिकल रेजिस्टेंस हो रहा था। बहुत सारे रेजिस्टेंस था, ये ज़रूर है जो कह रहे हैं, पर संघबद्ध रेजिस्टेंस जो एमरजेंसी के लिए ख़तरा हो सकता है वो नहीं था। एमरजेंसी शासन जो है उसमें उस खतरे में नहीं था। तो उस मिसेस गांधी क्यों उस वक्त इलेक्शन डिक्लेयर किया, उनकी एक निजी इच्छा थी और उसको लग रहा था कि इंडियन पीपल उनको समर्थन करेंगे करेंगे और उसमें वो फिर जो है लेजिटिमेसी लेके आएंगे। और जयराम रमेश थोड़े दिन पहले यहाँ पर थे, उन्होंने यह भी कहा था कि यह भी देखना है, भुट्टो जब इलेक्शन डिक्लेयर किया पाकिस्तान में तो मिसेस गांधी पर बहुत बड़ा दबाव ये था कि अगर पाकिस्तान में इलेक्शन हो सकता है, भारतवर्ष में नहीं हो सकता है, तो उससे हमारी इज्जत चली जाएगी।
तो इससे हमारी बदनामी।
और वो ख़ास तौर से Indira gandhi नेहरू की बेटी है और नेहरू डेमोक्रेसी के एक थर्ड वर्ल्ड में डेमोक्रेसी के बहुत बड़ा फिगर थी, क्योंकि बहुत जगहों पर democracy was actually not there और it was removed by military rule. तो पाकिस्तान से भी हम पीछे हो जाएंगे, मेरे ख्याल से उनको ये जो है बर्दाश्त नहीं हो रहा था, तो उनको लगा लेजिटिमेसी हो जाएगा। संजय गांधी कहते इसका विरोध किया था, एमरजेंसी न लिफ्ट किया जाए। और हकीकत देखा जाए तो संजय गांधी सही था कि एमरजेंसी में मिसेस गांधी जीत के इलेक्शन में नहीं आ सकती।
प्रबीर, एक प्रश्न हम और मेरे दिमाग में है जो समझना चाहते हैं कि आ, ये लोग जो इमरजेंसी का विरोध कर रहे हैं और उसको आ, उसको पूरे देश को याद दिला रहे हैं कि कैसे वो निरंकुशता, तानाशाही, हिटलरशाही का दौर था, आ, लेकिन आज का जो दौर है उसको देश के का एक बड़ा हिस्सा ये महसूस कर रहा है कि ये निरंकुशता, ये हिटलरशाही, ये तानाशाही कुछ कम नहीं है। बहुत सारे लोग जो इमरजेंसी नहीं देखे हैं, हम उनके लिए भी ये सवाल आपसे पूछना चाहते हैं आ, कि उस दौर में जो हालात थे, हम आडवाणी जी को याद अगर करें तो उनसे भी कहा गया था कि पूछा गया था कि उस वक्त प्रेस की क्या स्थिति थी, तो उन्होंने सूचना प्रसारण मंत्री के तौर पे, चूँकि वो नए बने थे, तो उन्होंने कहा कि उस समय प्रेस को कहा गया कि तुम थोड़ा सा झुको, तो प्रेस रेंगने लगा था। रेंगना केंचुए की तरह जैसे होता है ना, वैसे रेंगने लगा था। तो आज प्रेस को बहुत सारे लोग भजन मंडली कह रहे हैं, बहुत सारे लोग मृदंग मंडली कह रहे हैं। ये लोग मानकर चल रहे हैं कि जितने टेलीविज़न चैनल हैं उसमें कमोबेश एक दो को छोड़कर सारे रेंग ही नहीं रहे हैं, बल्कि शीर्षासन कर लिया है, उठने का नाम नहीं लेते हैं। एक ही तरह की बात, एक ही तरह का एजेंडा लेकर वो चल रहे हैं। आप प्रिंट में भी देख लीजिए, कुछ एक अखबार हैं जहाँ ख़बरें अभी भी मिल जाती हैं, झलक मिल जाती है। ले देकर जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं वही जोखिम लेकर आ, कुछ काम कर रहे हैं और उनके लिए भी रेगुलेशन से नए नए रेगुलेशन की बातें हो रही हैं। तो हम ये समझना चाहते हैं, आप खासकर नई जनरेशन जो है हमारी नई युवा पीढ़ी, उसको कैसे आप देखते हैं दोनों कॉन्टेक्स्ट को? I mean emergency का वो दौर आज़ादी के हिसाब से, स्वतंत्रता के हिसाब से कि कैसे लोगों की आज़ादी छीनी थी, और आज का जो दौर है जिसमें लोग बेचैन हैं, परेशान हैं, बड़ा हिस्सा समाज का, और यहाँ तक कि पार्टी के अंदर, BJP के अंदर भी बहुत सारे लोगों को लगता है कि उनकी बात नहीं सुनी जा रही है। बड़े-बड़े मंत्रियों को उनके बारे में नहीं मालूम है कि वो मंत्री उनका अपना काम क्या कर रहे हैं, अपने मंत्रालय से उनका क्या नाता रह गया है। कैसे देखते हैं इन चीज़ों को आप?
देखिए, इसका दो पहलू है। मैं समझता हूँ कि जो केंद्रीयकरण की बात आप कर रहे हैं, जिसमें घुटन महसूस हो रहा है, उनके पार्टी के अंदर के लोग भी कह रहे हैं, हालांकि दबे स्वर से कह रहे हैं, दबे स्वर पे कर कह रहे हैं, मंत्रियां हैं जिनके पास कोई पावर नहीं है, पीएमओ में सब कॉन्सेंट्रेट हो गया है। तो ये तो एक सिमिलैरिटी है एक हिसाब से। डिसिमिलैरिटी दो तरह से है। एक तो है कि फॉर्मल पावर, फॉर्मल डेमोक्रेसी हमारी बरकरार है, चुनाव हो रही है, बोलने की आप, लिखने की आपको फिर भी आज़ादी है, आप खुद रहेंगे तो अलग, रेंगते रहे तो अलग बात है, तो फॉर्मली एक है। पर उसके साथ साथ दूसरी तरफ देखिए जो एमरजेंसी में नहीं था, मॉब वायलेंस की जो हो रही है, जिसमें एक अनडिक्लेयर्ड एमरजेंसी जो कह सकते हैं, और ये दिल्ली में इतना नहीं है, पर अगर कहीं भी आप चले जाएं, जितने दूर दिल्ली से जाएंगे उस आप देखेंगे ख़ासतौर से उत्तरी भारत में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में, इन जगहों पे अनडिक्लेयर्ड एमरजेंसी ये है कि लोग खुद सेल्फ सेंसरशिप कर रहे हैं, बोल नहीं रहे हैं। अगर बोले, गुजरात में कुछ दोस्तों का यह किस्सा है कि वो कॉन्फ्रेंस सेमिनार में जाते हैं तो लोग वहाँ के कहते हैं आप बोल सकते हैं कि आप वापस जाएंगे, आपको तो कुछ नहीं होगा, हमको यहाँ रहना है।
लेकिन हमारे साथ
तो ये जो मॉब वायलेंस और मॉब सेंसरशिप की जो एक मॉडल इन्होंने पेश किया है, जिसमें वायलेंस अगर होता है विक्टिम्स पे केस दर्ज हो जाता है। आप देख सकते हैं अभी जितने अखलाक से लेकर जितने घटनाएं हुई है, केस उन पे दर्ज हुआ है जो विक्टिम्स है, जो एक्चुअली मार रहे हैं उनको तो पुरस्कृत किया जा रहा है, उनको तो बस पैसा दिया जा रहा है गाय के नाम पे, फलाने के नाम पे।
आप अखलाक के मामले में देखें कि लगभग ज़्यादातर लोगों को जमानत हो गई, और मेरी जो जानकारी है कि दादरी के इलाके में बहुत सारे लोगों को ग्रेटर नोएडा, नोएडा में लाकर यहाँ तक कि प्राइवेट कंपनियों में उनको नौकरी तक दिला दी गई है, और वो भी सत्तारूढ़ दल के नेताओं के जरिए, ऐसा वहाँ के गांव के लोगों ने एक बार में बताया।
और अखलाक के फैमिली के खिलाफ अभी भी केसेस हैं, ठीक है ना। ये हर जगह पे ही पिक्चर मिलेंगे आपको कि केसेस विक्टिम्स के खिलाफ है। तो एक मॉब वायलेंस और प्रशासन की जो मिली भगत है, ये भी हमको देखना पड़ेगा। जब
उस दौर में आप छात्र कार्यकर्ता थे, मुझे अचानक एक घटना याद आ रही है। अभी एक कच्छ यूनिवर्सिटी में गुजरात के हमने देखा कि वहाँ पर चुनाव स्थानीय निकाय का हो रहा था, यूनिवर्सिटी कैंप, यूनिवर्सिटी से जुड़ा या कॉलेज से जुड़ा। वहाँ पर एक प्रोफेसर जो चुनाव के भी प्रभारी थे, उनको अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद जो सत्ताधारी दल से जुड़ा या आरएसएस से जुड़ा एक संगठन माना जाता है, बाकायदा उन प्रोफेसर साहब को उसने पूरा उनका चेहरा काला करके पूरे कैंपस में घुमाया। सिर्फ उनकी मॉब लिंचिंग नहीं हुई, अदरवाइज उनके साथ सब कुछ हुआ। आई I mean mean, इस तरह का जो ट्रेंड है, कम से कम आप इमरजेंसी के दौरान आपको क्या लगता है इस तरह का ट्रेंड था क्या?
तो वही मैं कह रहा हूँ कि फॉर्मल सेंसरशिप था, मॉब सेंसरशिप नहीं था। फॉर्मल प्रशासनिक कार्रवाई होती थी, मतलब आपको अरेस्ट करके बिना किसी सबूत के, मीसा में तो आप जानते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन है, आपको जेल में रखा जाता है, तो कोई सबूत की ज़रूरत नहीं है। प्रशासन का ये पावर था किसी को भी जेल में डालने का। तो एक तरफ तो ये है, पर मॉब लिंचिंग और मॉब वायलेंस और mob censorship is much more pervasive. समाज के हर जगह पे ये पहुंचती है, क्योंकि it's a combination of the government which is tacitly supporting it, एक टैसिट समर्थन उसका है, और ग्राउंड पे एक गुंडे वाहिनी जो है वो बनाई जा रही है हर जगह पे। और आप देख रहे हैं इनका नंबर्स बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इसके पीछे सिर्फ सरकार की समर्थन भी नहीं, समर्थन ही नहीं है, सरकार इसको पैसा दे रहे हैं हर तरह के बहाना बना के। गोरक्षक समिति को पैसा दिया जाए, गो को गाय को देखभाल के लिए, पूरे जो गाय के लिए पैसा जो खर्च किया जा रहा है उसका खर्चा गाय पे नहीं हो रहा है, पर ये जो मॉब लिंचिंग्स की जो दल है इनको समर्थन करने के लिए हो रहा है। And we can go down this route, कहाँ से इनको कैसे पैसा आ रही है, they are coming from different channels of the government and this is therefore a nexus between the state and the mob.
I think uh, मुझे लगता है कि प्रवीर की इसी बात के साथ हम आ, आज के हफ्ते की बात के इस एपिसोड को आज समापन कर सकते हैं कि ठीक है, इमरजेंसी में जो तानाशाही थी, जो निरंकुशता थी, उसका असर राजनीतिक तौर पे आ, इस देश पर पड़ा था। लेकिन आज की जो निरंकुशता है, आज की जो केंद्रीयता है सत्ता संरचना की, राजनीति की, सोच की, उससे न सिर्फ राजनीति प्रभावित है बल्कि समाज का बहुत बड़ा हिस्सा, समाज के अंदर तक ये जो तानाशाही और निरंकुशता है ये पहुंच रही है। मॉब लिंचिंग के पीछे जो पूरी की पूरी मानसिकता है, नफरत जिस तरह से फैलाई जा रही है समाज में, जिन समुदायों और समाजों के बीच में आपस में टकराव नहीं था, लोगों और लोगों के बीच में विचारों की भिन्नता होती थी लेकिन नफरत नहीं होती थी, लेकिन आज समाज के हर हिस्से में लोगों और लोगों को बांट दिया जा रहा है। ऐसा लगता है कि सिर्फ समाज नहीं बंट रहे हैं, आदमी और आदमी बंटता जा रहा है। ये एक खतरनाक ट्रेंड है जो इमरजेंसी में कम से कम नहीं देखा गया था। इमरजेंसी में अगर विक्टिम थे तो पॉलिटिकल पार्टीज के नेता थे, ठीक है, समाज का कुछ हिस्सा भी बहुत प्रभावित हुआ, बहुत बुरी स्थितियाँ पैदा की गईं, गरीबों को कई जगह उजाड़ा गया, लेकिन बड़े पैमाने पर आज समाज में जिस तरह से लोगों को उजाड़ा जा रहा है, बेहिसाब दर्दनाक हादसों से गुजारा जा रहा है, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी हो, कहीं भी आप हो, आप गोलीकांड होते हैं, फायरिंग होती है, लोग मारे जाते हैं, सरकारें उसको जायज़ ठहराती हैं। तो कुल मिलाकर हालात जो आज हैं, मुझे लगता है कि इमरजेंसी भले ही घोषित ना हुई हो, क्योंकि बहुत सारे संवैधानिक कुछ संशोधन भी किए गए थे, लेकिन हालात उससे भी बुरे हैं और समाज अंदर से टूट रहा है, आदमी और आदमी आपस में विभाजित हो रहा है। ये आज की असलियत है। इसी, इस इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद प्रबीर, नमस्कार।